राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को मेरे इस YouTube channel का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। प्यारे बच्चों, मेरे साथियों, मेरे दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आपको हड्डी तोड़ बुखार, डेंगू के बारे में विस्तार से चर्चा किया था। आज उसी के क्रम में डेंगू का जो दूसरा प्रकार है, डेंगू रक्त स्रावी ज्वर, इस पर मैं आपको बताऊंगी कि ये जब डेंगू फीवर खराब होने स्थिति में रहता है, रोगी की हालत बिगड़ने लगती है, तो दूसरा जो इसका क्लासिफिकेशन है, वर्गीकरण है, डेंगू रक्त स्रावी ज्वर, डेंगू हेमरेजिक फीवर इसको बोलते हैं, DHF। पहले भी बताया था, अभी भी बता रही हूँ। डेंगू मच्छर खा काटने से फैलता है। उसमें जो मच्छर है मुख्य रूप से वह है एडेज एजिप्टी। फैलाने वाले वायरस को हम कहते हैं अर्बो वायरस। इतना तो आपको ज्ञात है। अब हम देखते हैं कि एडेज एजिप्टी जो एक प्रकार का मच्छर है और डेंगू रक्तस्रावी फीवर में यही मच्छर जब काटता है स्वस्थ व्यक्ति को, तो अपने वायरस को, जो मच्छर के भीतर वायरस है, वो रोगी व्यक्ति के शरीर में छोड़ दिया जाता है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड, रोग का जो उभरने का टाइम है, उद्भवन काल है, वो चार से छः दिन रहता है। इसका अगर लक्षण देखोगे तो जो लक्षण मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था डेंगू का, डेंगू फीवर में, वो लक्षण तो इसमें रहते ही रहते हैं। इसके अलावा कई सारे लक्षण और इसमें जुड़ जाते हैं, जैसे बुखार 103 डिग्री से 105 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बना रहता है। रोगी व्यक्ति का जो चेहरा है वह तमतमाया हुआ लाल रंग का हो जाता है और सिर दर्द, चक्कर, उल्टी आना, बेचैनी, व्यग्रता, नींद नहीं आना, दस्त लगना, ये डेंगू के लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं डेंगू रक्तस्रावी फीवर की स्थिति में। इसके बाद रोगी व्यक्ति का पेट एकदम फूला फूला लगता है, पेट में दर्द हो जाता है, अधि जठरीय परेशानी हो जाती है, एपिगैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट हो जाता है। रोगी का पेट ऐसा लगता है जैसे कि फूल रहा है, वो कुछ भी खाने की स्थिति में नहीं रहता है। अगर उसे पानी भी दोगे तो पानी भी नहीं पी पाएगा। ये मैंने अपना अनुभव आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जब मेरा बेटा डेंगू से फीवर, डेंगू फीवर से जब वो ग्रसित हो गया था, और डेंगू के साथ साथ और बताऊं मलेरिया भी उसको हो गया था। मलेरियल पैरासाइट में मलेरिया का जो मलेरिया है, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स और प्लाज्मोडियम मलेरिया, ये दोनों ही रोग डेंगू के बाद हो गया, तो स्थिति और भी ज़्यादा भयावह हो गई। हाँ, तो मैं बता रही थी आपको डेंगू रक्त स्रावी ज्वर के बारे में। तो पेट में दर्द हो जाता है रोगी व्यक्ति का, पेट में परेशानी हो जाती है, एपिगैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट हो जाता है, शरीर पर खसरे के समान दाने निकल आते हैं, जैसे मिजल्स में दाने निकलते हैं छोटे छोटे, उसी तरह से इसमें दाने निकल आए। पहले भी मैंने देखा तो हमने कहा क्या क्या हो गया भाई, जब दाने निकलने लगा बॉडी में तो मैंने कहा कि क्या हुआ, ज़रा देखूँ तो सही, कहीं कहीं मिजल्स नहीं हो गया। मिजल्स तो नहीं था, ये इसके ही डेंगू के ही रैशेज थे, इसी के दाने थे। और इसके बाद प्लाज्मा लीकेज, अगर रोग पर नियंत्रण नहीं किया गया, काबू नहीं पाया गया तो प्लाज्मा लीकेज होने लगता है। और रक्त वाहिनियों में जो ब्लड वेसल्स हैं हमारे, धमनी और सिराएं, आर्टरीज और वेन्स, इसमें बहाव, ब्लड फ्लो, ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है। और जब अब सोचो कि जब ब्लड सर्कुलेशन रुक जाएगा तो रोगी व्यक्ति को खून ही तो ऑक्सीजन, पोषक तत्व पहुंचाने का काम करता है और उत्सर्जी पदार्थों को उत्सर्जी अंगों तक लाने का काम करता है। तो जब रक्तवाहिनियों में ही रक्त का स्राव बाधित होता है तो ब्लड फ्लो, ब्लड सर्कुलेशन ठीक प्रकार से नहीं हो पाता है। तो इस स्थिति में क्या होता है कि रोगी को पोषक तत्व तो मिल ही नहीं रहा है और साथ में ऑक्सीजन नहीं मिलता है और उसका दम घुटने लगता है, बेहोशी आने लगती है, आंखों के आगे बिल्कुल अंधेरा छाने लगता है, रोगी व्यक्ति खड़ा भी नहीं हो सकता है, बिस्तर पर ही पड़ा रहता है। और अगर उसका ट्रीटमेंट समय पर नहीं कराया जाए, सुयोग्य डॉक्टर से उसको नहीं दिखाया जाए तो स्थिति गंभीर हो जाती है और रोग की स्थिति, रोग की तीव्रता की स्थिति में रोगी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो आज मैंने आपको डेंगू रक्त स्रावी फीवर के बारे में डिटेल्स बताया है। अब इस स्थिति में कहोगे कि मैडम आहार नियोजन हम कैसे करें, तो डेंगू फीवर तक तो हम आहार नियोजन कर सकते हैं। तो आज मैं आपको डेंगू फीवर और डेंगू रक्तस्रावी फीवर है ना, डेंगू हेमोरेजिक फीवर DHF, इन दोनों के बारे में आहार मैनेजमेंट बता रही हूँ। सबसे पहले जब भी बुखार आता है, किसी भी कारण से बुखार आ रहा हो, और ख़ास करके जब डेंगू से रोगी व्यक्ति पीड़ित है, तो उसके आहार में लिक्विड डाइट समाहित करो। तरल ही पेय पदार्थ आप उसको दे सकते हैं, तरल आहार उसको दीजिए, क्योंकि सॉलिड वो पचा नहीं पाएगा, सेमी सॉलिड वो खा नहीं पाएगा, स्वाद उसका बिगड़ गया है, उसके गले से भोजन उतरता नहीं है, और अगर आपने ज़बरदस्ती उसको खिला भी दिया तो वो वोमिट कर देगा, वमन हो जाएगा। तो उसको लिक्विड डाइट में आप दे सकते हैं। क्या देंगे? शिकंजी दीजिए। क्या देंगे?
मौसमी का जूस दीजिए, संतरे का जूस दीजिए, अनार का जूस दीजिए। मौसम की अगर फल और सब्जियां हैं तो उसका सूप बना के दीजिए, टमाटर का सूप बना के दीजिए। तो ऐसी चीज़ों को जिस जो पोषक तत्वों से परिपूर्ण है उसको दीजिए। अभी मैंने आपको बताया कि बुखार की स्थिति में डेंगू जब बुखार आता है तो गैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट हो जाता है, पेट फूलने लगता है, तो फैट तो पचा नहीं पाएगा। सूप भी अगर आप डालोगे, थोड़ी सी घी भी डाल करके, तो बच्चा पचा लेगा, बड़े पचा लेंगे, रोगी व्यक्ति पचा, लेकिन अगर सोचो कि थोड़ा ज़्यादा डाल दें तो फैट वो पचा ही नहीं पाएगा। तो उस स्थिति में जूस ही लिक्विड डाइट ही उसको आहार की दृष्टि से उसको दे सकते हैं आप। खिचड़ी दे सकते हैं, दलिया दे सकते हैं। डेंगू की स्थिति में कीवी फल, डॉक्टर भी इसको सलाह देते हैं कि कीवी बहुत ही फ़ायदा करता है, इसमें फ्रूट बहुत फ़ायदा करता है। तो फ्रूट का आप सेक बना के दे सकते हैं, फ्रूट को आप काट के दे सकते हैं, पपीता को काट के दे सकते हैं। पपीते के रस को, पपीते की पत्तियों के जो रस होता है वह भी प्लेटलेट्स को बढ़ाने में मदद करता है, क्योंकि डेंगू की स्थिति में प्लेटलेट्स बहुत गिर जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, मेरे बेटे के केस में मैंने देखा था, जब उसको फर्स्ट डे हमने सीबीसी करवाया तो उस समय प्लेटलेट्स उसके ढाई लाख थे, और जब हमने तीन दिन के बाद करवाया तो मात्र थर्टी थाउजेंड था। और डॉक्टर ने कहा कि अब इसको आप भर्ती करा दीजिए मैडम, और मुझे भर्ती कराना पड़ा। तो प्लेटलेट्स डेंगू की स्थिति में बड़ी तेज़ी से गिरता है। प्लेटलेट्स बढ़ाने के लिए आपको कीवी फल बहुत ही बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। अब ये स्थिति है कि रोगी उसको कितना खा सकता है। अगर रोगी व्यक्ति उसको नहीं खा पाता है, नहीं पचा पाता है, तो बात दूसरी है। तब तो अब आप डॉक्टर के अंडर चले गए तो डॉक्टर जैसा आपको सजेस्ट करेंगे वैसा आप देंगे। तब आपको सेलाइन के माध्यम से जो कहने पानी चढ़ाया जाता है नसों के माध्यम से, उनके माध्यम से उनको चीज़ उपलब्ध करवाई जाती है, इंजेक्शन्स फिर दिए जाते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने अपनी आंखों से देखा है। तो केवल मैं मील मैनेजमेंट की बात कर रही हूँ यहाँ पर, डाइट मैनेजमेंट की केवल बात कर रही हूँ। लिक्विड डाइट दीजिए। बालक का अगर स्वास्थ्य में थोड़ा सुधार लग होने लगेगा तो खुद ही वो खिचड़ी, दलिया जैसी चीज़ें खाने लगेगा। और फिर जब उसके स्वास्थ्य में सुधार होगा तभी वो सॉलिड डाइट जो आप रोटी सब्जी कहते हैं, दाल चावल कहते हैं, वो खाने लगेगा। इसके पहले तो वो नहीं खाएगा। ये कहने की बात होती है। रोगी जब व्यक्ति बीमार होता है, है ना, और जब उसका स्वास्थ्य स्तर गिरता है तो सबसे पहले मैं देखती हूँ खाना छोड़ देता है, भोजन के प्रति उसकी अरुचि हो जाती है, व्यग्रता हो जाता है, उसको भोजन देखते ही ऐसे उबकाई आने लगती है, घबराहट होने लगती है, और ये उसके जो स्थितियाँ होती है वो अच्छी नहीं मानी जाती हैं। तो चलिए, पानी बहुत अधिक मात्रा में रोगी को पिलाते रहो, क्योंकि बुखार आता है तो बुखार जब आएगा तो शरीर का पानी ख़त्म होने लगता है, जलने लगता है। तो उसकी पूर्ति आप शिकंजी के माध्यम से दे सकते हैं। नींबू में विटामिन सी होता है, इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाता है। थोड़ा सा उसमें नमक भी डाल दीजिए ताकि इलेक्ट्रोलाइट्स मेंटेन रहे, शक्कर भी डालिए, एनर्जी मिलता रहे। तो शिकंजी बना करके उसके आप थोड़े थोड़े देर पर थोड़ी थोड़ी मात्रा में देते रहें। यद्यपि कहना जितना आसान है उतना आसान मैनेज करना नहीं है। मैं खुद उसका उदाहरण हूँ। जब आप रोगी व्यक्ति को देते हो कि हमें जूस लाई हूँ मौसमी का, वो कहेगा भी नहीं पीने का मन है। शिकंजी लाई हूँ, कहेगा नहीं पीने का मन है। सूप बनाई हूँ टोमेटो का, आप थोड़ा सा पी लो, दो चम्मच पिएगा, नहीं पीने का मन है। तो जो चीज़ें बच्चा खाना चाहता है, रोगी व्यक्ति खाना चाहता है, जिसके प्रति उसकी रुचि है, वो चीज़ें आप उसको खाने को दीजिए। तो डेंगू की स्थिति में किस प्रकार का आहार मैनेजमेंट होना चाहिए, डेंगू रक्तस्रावी फीवर कैसा है, क्यों होता है, इसके बारे में मैंने आपको विस्तार से बताया है। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों को भी सब्सक्राइब करने के लिए बताएं। यह वीडियो केवल हमारे जो स्टूडेंट Home Science के लिए उसके लिए नहीं है, बल्कि सभी के लिए है, क्योंकि ये जो डेंगू रोग है वो कह करके नहीं आता है कि आज मैं आपके घर में आ रही हूँ, आपके बच्चों को परेशान करने आ रही हूँ, ऐसा कह के नहीं आता है। कह के आता है क्या? बीमारियाँ कह के आती हैं, परेशानियाँ कह के आती हैं? नहीं आती हैं। तो हमें पता होना चाहिए कि जब डेंगू हो गया है तो हम कैसे मैनेजमेंट करें, कैसे बालकों को हम, कैसे अपने घर के सदस्यों को जो हम बीमार पड़ा है उसको हम कैसे ठीक रखें। तो चलिए हम अपने वीडियो को यहीं विराम देते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगली बातों के साथ। Okay, bye.